डीडी पंजाबी चंडीगार चैनल देख रहे तमाम दश्कां दा मेरजीत स्वागत कर दिया प्रोग्राम स्वस्थ जीवन दिविज दोस्तों सी सारे जान देहां के आज है वर्ल्ड रैबिस डेई रैबिस जिसनों के हलकादी नानल जाने जान दा बहुती खतरनाक जान लेबा बिमारी है सो केस तरह फैल दी है ए बिमारी केंदेने के ए बिमारी जड़ी है जानवरां दे कटन देनाल फैल दी है ग्रस्त हो जान्दा ते केई वार देखन वी चान्दा के एस दिनाल जान भी चले जान्थी है सो एना तमाम गल्नादे वारे आज चर्चा करांगे जानकारी लवांगे सादे विचकार विराजमान ने दोक्टर निशा साही जी जेडिके डिप्टी डिरेक्टर हेल्थ सर्विसेद पंजाब ने और इना दिनाली दोक्टर पृती धावरे जी ने जेडिके स्टेट प्रोग्राम ऑफिजर नेशनल रैबिस कंट्रोल प्रोग्राम रखने सबतों पहला ता डॉक्टर तो जानागे डॉक्त निशा जी के रैबिस जेसनुवस भाट खतरनाख बिमारी केनिया असल दीविचे है कि रैबिस रैबिस सच मुछ खतरनाख बिमारी है प्रेवेंटेबल है 100% प्रेवेंटेबल है किसदे जीवजन तो जेड़े हैग Regular benton हम्णि मीष्रोयान दोंने ल्रिस होन दे हैं धग मंकी बाइंटे usamoda है बंदरेइकत्षक्त टो हो सखदेप एवन कैट्षक्तषक टो भी रहें हू कvasive नोंने है चिजव हो जंग जंगली जनवनादे टन तो हो सकदेह फाने वाने है आपने इंसानानों ते आपने 100% बचाफ कर सकते हैं मैडम के में पता लगदा है सानू के किसे इंसान नो रैबिज हो रही है इंसान नो जदो कोई रैबिज जानवर कट लेंदा है जानवर 90% तो लेके 95% कुट्यां तो हुंदी है सब लोग इन्हों एजे पैट डॉग रख दे है यहां स्ट्री डॉग तो कटन दे हो जान दी इंसान दे वीच लक्षन ठेड़े पाए जान दे है उसनू उल्टिया आनिया शुरू हो जान दी है जानवरा दे नाल .... तो त topics लेके my और जान दे भी-काईजले शुरू हो जान दे भीily नाल फिट्स दी मां दे यहीं जान देर कि अट रॉषनी तो डरगना शुरू हो जान दा उए शुरू है है यह इंकि पानी तो डरगना शुरू हो जान दा है और यह जड़े मसल्स होंदे है, स्पैस्म हो जान्दा मसल्स ते उ कुछ नियांगा आनी सगदा, खानी सगदा, पुख नहीं लग सब्सक्राइब, बहुत इंपोर्टेंट है, जदो उन्हों देख देख दोरी सिर्थी बड़ी प्याना कुंदी है, कि हवाली भी तडप रहा जब गुट विच वेख दे ने जए सबस्सक्राइब, पर डोग करताना मिख दित्विच नियां मिलते हैं, कि जए सरा नवर ने कटिया उन्हों करें दूख देख दीअगे जह चैहां मिलते हना हैं, जए इस जजज़ क्टिया ने ज़ाँ ने कटिया, जए जए ज़क ने जानवर दे विच भी ओही लक्षन आ गए हुन्दे है उन्हों भी बुखार हुए हुन्दा है और भी उन्हों पुखनी लग रही हुन्दी हो इरिटेबल कटनों दौरदा है और मुह दे विच्छो लार आनी शुरू हो जान दी है ते ओ मली भी हमेशा थानू अटैक मोड द ज़ए मैं ज़ए ज़ए अनू किसे दी हालत होई हुन्दी है ते अनू ना खोस्टल लेके जान दे ते सब तो फर्स्ट ट्रीटमेंट ओदा की शुरू हुन्दा देखो दो तरह दी ट्रीटमेंट स्टार्ट हों दी है एक ते ज़ए लोगा नो जन्हें भी डॉग ने कट्या किसे भी अनिमल ने कट्या है का असी सारे अनिमल्स रेबिड नहीं हुन दे है असी आलेके चल दे ते ज़ए लोग नॉर्मल आन दे है कि सानू अज पैट डॉ असी और जखम दे साब देनल ट्रीटमेंट करते है अगर ते और ते कोई जखम नहीं है कोई खरोंच नहीं है असी उनू कॉंसल कर दे है ते उनू कबराना नहीं है अगर कर दे डॉग ने भी कट या बार देने भी एनू 15 मिनट पाणी दे थले अच्छी तरह वाश कर लो अनू कोई बीमारी नहीं होएगी बस इक कॉंसलिंग इस वेरी इंपोर्टन एक ताइम इवन उस पेशन नू क्या जानदा है कि तुसी अगर रेबीज दे इंजेक्शन प्रिवेंशन ली लगाने है ते तिन डोसी लगा लो जिदा 0, 3 ते 21 दे लगा दे प्रिवेंशन ली और जेड़े उन्हीं गाइडेस दे जानदी कि अपने डोग नो भी साल दे साल टीका लगाया जाए दूसरा जेड़ा केस आनदा है जेड़े छोटी जी ख्रॉंच हुंदी है और तो थोडी जी ब्लीडिंग आई हुंदी है ख्रॉंच राइड उस नू कहन दे कैटेगरी असी ओरे विच सिर्फ ब्लीडिंग नहीं आई हुंदी है ते कैटेगरी टू उन्हों असी कहन दे इंजेक्शन लगवाओ उन्हों वैक्सिन किया जानदा है वह जड़े वैक्सिन हुंदी है जीरो, थ्री, सेवन, लाइक ट्वैंट दे लगांदे और मोड दे लगांदे इंट्राडर्मल रूट दे रहा ही दोन्हों तरफ लगांदे पर उस दरान असी ओन्हों की कहने है कि जड़ा 15 मिनट ली तुसी ओन्हों वाश कर लो, कॉंसलिंग कीती जानदी ते वैक्सिन लगाके, बिठाके, अद्दा कंटा फेरकार वापिस के पेज जानदा है ते बा अगर जखाम नो असी बाहर उना नो एक जगा बनी होंदी होंदी होस्पिटल्स या क्लेनिक्स दे बाहर कि तुसी ओन्हों अच्छी तरह साफ बुन ना पंदरा मिनट तो दो ते का असी ए मैसेज भी देना चालने है सबनू कि जदो तुसी आओ साड़े तो कोई भी अगर नहीं लगाने होंदी होंदी जड़ा खुलया जखाम हुंदा है जड़े च्छा बाइट होंदी है ब्लीडिंग होंदी और चासी वैक्सिन दनने है ऐस वेल आसी सीरम दनने है वो जड़े नूट्राइजिंग अंटी बाडी ज़े पंदरा दिन इमीजेटली एक्ट क कर गया है उन्हों नूट्राइज करते है ते जड़े तो आनू लगदा किसे देविच लक्षन आ गया गर रिवीजे वो पेशेंट नू बुखार हो रहा है उल्टी कर रहा है ते असी उन्हों टर्श्री हॉस्पिटल से बेज़ दे है क्योंकि वो थे अद्मिट हो जाए अंडर ऑब्जर्वेशन रहा है जिननल कि अगर उन्हों साल एंच कोई तक लीफ हो रही पानी तो डा रहा है और ऑब्जर्वेशन होस्पिटल चर्श्री केर सेंटर्स वार्ड होंदा हो थे जथे रैबिट कुत्यां कारण जड़ों बाइट हो जान दी ते पेशन नू उ कि ओस जगाते जाके सर्वेलेंस करें हाउस्टोर सर्वेंस लेंस करें कि ए डॉग ने किस किसनों कट्या है तो जड़ी भी लोग ओरे कंटेक्ट है वो सब लोग वाकसीनेट हो जाने चाहिए ते मां अगे नू बहुत चाल दा हूंदा सी एस काल दा के जड़ों किसी तो अनू तो होदे इंजेक्शन लगने और लगण के भी पेट देवेज ए वाली इतारना जड़ी होड़ी गलत हो गया ना नवा टीर्मेंट हो गया विकास आई डॉन थिंक सो कोई डार वाली बच्चे बच्चे नू पता है कि आपा डर ना निया है सिरफ अगर अगर प् पीरियड है जी ते मैडम तॉर डिवाल चाल देया जी प्रीती थाबरे जी तुसी एस जदो तुसी एस प्रोग्राम देना जुड़े हो ते किने केस से तुसी होन तक देखिया कि किने कड़ा तुर्ड़ी को इकटा होया है रह साल हमारे पास जो रिपोर्ट्स आती हैं तुसी है है चाल में डी के अच्छा कर दीवेचा किने ओंपटी है तुनयतन आइटेप जाता तुम के रहे से दोडियू लाचा के दीवेच्ट की शाल के साहते हैं अभी तक इस साल 2021 में जुलाई तक का डाटा है हमारे पासना जाना चाना दे साल 2022 को ब्सक्री के वागने तो यह जब आते हैं तो इनका फॉलो अप होता है यह चार इंजेक्शन लगाते हैं यह चार इंजेक्शन लगाते हैं यह चार इंजेक्शन इनको देज बताते हैं हम ट्रीटमेंट कार्ड देते हैं ट्रीटमेंट कार्ड में देज लिखी रहती है क्योंकि यह देज इक्वल करके उनको दे देते हैं और उनके लिए प्रूफ भी होता है कि हमारे हम ने ये वैक्सिनेशन पूरी कर लिए तो ये एक सुईधा हम देते हैं उनको इसके अलावा जो भी उसका सिम्थमेटिक ट्रीटमेंट होता है उसके साथ जैसे कि अगर उसको टीटी इंजेक्शन लगा हमारे पास इस साल अभी तक एक भी डेथ रिपोर्ट नहीं हुई है लेकिन पिछले साल हमरे पस दो केसिस थे जो सस्पेक्टेड रेवी थे मतलब जिन में लक्षन हुए थे कि ये इनको हाइड्रोफोबिया जैसे के पानी से डर लग रहा है हावा से डर लग रहा है रोश और ऐसे सस्पेक्टेड केसिस बोलता है इनको लेकिन अफर्म नहीं हो पाई लबाट्री से टेस्ट होगे लेकिन हमारे पास इस की रिपोर्ट आती है जो बहुत जादा नहीं होती दो या तीन से जादा अभी तक लास त्री यॉर्स में नहीं आई है जो डॉक्टर नेशा जी थोड़े तो पुछना चाह मांगे के जदो इस था इलाज चाल रहा होंदा है पेशेंट थोड़े कोल एडमिट होया है ते फिर उस दी जड़ी फैमिली है उना दा भी चैक अप होंदा है जा उना दे वेच इस तरह दी कोई संभाब ना नहीं हो सकत साथे को चैड़े केसी आंदे है राइ पेट डॉक्ष भाइट दे आंदे रॉस्टे स्टी डॉक्ष पेशेंस होंदा थे फैमिली नो नाल गॉवाट इंपॉर्टन होंदा है और साथे वह बहुत सारे अवेरनेस प्रोग्रम साथी चला रहे है जिनना आज कार दे वी सब पता है कि आपा किदा अपना बचाफ करना है डॉक बाइट क्लिनिक दे वीच जाना है और लागे हर है वेल्टनेस क्लिनिक दे वीच इरी फेसिलिटी फ्री ओफ कॉस्स साथे को लेगी है ते में साथा है अवेरनेस अड कॉंसलिंग ऑफ पेशेंट ट्रीटमेंट दे यह वारा कुछ दे नहीं अवारा कुछ दे नहीं साथे डॉक जाना खतरनाक है यह जाए पैट डॉक्स जेडे पैट डॉक्स होंदे है असी ओना दे वीच सारे लोग वैक्सिनेट करांदे एरली और एट एवन आजकल अजकर अजिए ने भी कम्मुनिटी डॉक्स नो अड जेकर किते किसे कोई परसन जेड़ा अटैक्ट हो जानता है कुट्या दे वलों से ट्रे डॉक हुंदे ने तो उननों ओके इस तरीक के दिना अपना बचा कर सकता है मैं हमेशा अपने पेशेंट्स नों असी कॉंसल कर दे कि तुसी अखां दे विच ने देखना डॉक दे और पजना भी नहीं है ओ ते रुक जाओ जाओ कि क्योंकि ओ अटैकिंग मोड दे वी चुन दे अगर सी पजांगे ते डॉक भी थवा दे पजेगा ते ज्यादा फिर अपने फेस नों अपने हथाना कवर कर लो क्योंकि थोड़े फेस थे वाइट या नेक थे नहीं होनी चाहँदी तुसी लग एक बच्चा जिदना पोजीशन लेंदा है तुसी लिट जाओ ते अपने फेस नों टोटली कवर कर लो दे दना सेव यॉरसल फ्रॉम दे डॉक फेस इंजुरीज दे नेक इंजुरीज देनियां डेंजर सुन दियां और तो तुसी आपने अपनों बचा कर सकते हैं डॉक्टर पृती जी मैं थोड़े तो फेर जानना चाहांगी के इस वेले पंजाब दे वेच रेवीज दे इलाज दे ले किन एक क्लिनिक बढ़ चुक पंजाब में वहां पर नोडल ओफिसर्स हैं जो इन क्लिनिक्स में जो जो स्टाफ पोस्टेड होता है उनको ट्रेनिंग देते रहते हैं और उनके बार-बार विजिट करते रहते हैं कि यहां पर सारा काम सही चल रहा है क्या देखने के लिए नवे इतात की थान होने देव प्रेखनों में लेया कि कुछ रिडियूस होई नहीं केसिस जब हम ट्रेंड देखते हैं जब से मैंने प्रोग्राम देखा है तो जब हम ट्रेंड देखते हैं तो हम जो डॉग बाइट के केसिस हैं वहर साल इंग्रीज हो रहे हैं इस बिकॉस ऑफ डॉप पॉपुलेशन जो इंक्रीज हो रही है उसके कारण लेकिन इसमें हमारा सबसे इंपॉर्टन पार्ट यह होता है कि हम अवियरनेस पहलाएं कि आप कैसे डॉग बाइट से प्रिवेंशन हो सकती है और अगर डॉग बाइट हो गया है तो उसको रेबीज में कनवर्ट नहीं होने के लिए आ आप मैंने बताया कि रेनिंग वाटर में फिफ्टीन मिनित तक चक्म दो घर में एंटिसप्टिक है डेट टॉल है जो एंटिसप्टिक है वो लगा और तूरंत हॉस्पिटल आ जाओ और डॉक्टर से कैटेगराईजेशन करा हो और उसकी ट्रिटमेंट लो अगर आप पू उमर देंसान हो सकता है यह जा जा ज्यांग या ये जा जाल देंसान हो सकता है लेकिन वड़े होंदे अपने थोड़ा बचाव करके चल दे है तो तो रस्ता चेंज का लेंदे इसाज़ा 40% चिल्डरॉंस्त विक्टमाइज है ज्यादा इटाग बच्च्छी आज़ा हो इंजरेटी बूंड है फेस ते नेक देयागे है तदी यसी कहनद है अवेरनेस होनी चाहिए थी बच्चे आने वीच भी कि दना डॉग तो दूर पजना है गा या दूर होके चलना उस रस्ते दे वीच नहीं जाना है गा उना ते उत्ते पत्थर नहीं मारना है गा अगर होना चाहिए कि अपने फियस्नों कवर का लाजा और सभावड़गा जाना है आपने फेस्नों कवर काराव जड़ा जड़ा दाटा कहनदा है कि 40% चिल्डन आर विक्टिमाइज बाइज वाए दौ पायच्छ ज़ाना इंपॉर्टेंस ने इंपॉर्टेंस थी प्रोग्रम् आप आप जाएंगे लिए फटाफड़ा पाच देने उसी भी बार जाएंगें लोग भी राख देने करांदे विछ जा मॉंकी भी राख देने 10-15 दिन दोग उना, तो लेहां देने, तो किन्नी देर बाद जड़े डॉगनो इंजेक्शन लोग उना, किन्नी दिरबाद लगा सकते हो लाँ? ए जड़ा डॉगनो इंजेक्शन दो और 3 मॉंस दे बाद आई तिंक स्रुडू हो जाना है गया गया गया, फर्स 3 मॉंस दो जड़ा पॉप होंदा है उर तो इना खत्रा नहीं होंदा है बर सम्हाव अगर साधे कुल बच्चे कटवा के आ जान दे है डॉग तो फर्स 3 मॉंस पॉप तो आपा फेर भी होना नूँ डॉग बाइट तो कवर कार देने, प्रिवेंशन इस बेटर देन कियो तो आई आई अल्वेज रिकमेंड की जड़े बच्चे है कार देविच अगर डॉग राक लिया है तो सब नू प्रिवेंटी मैयर भी लैने चाहिए अपनी वैक्सिनेशन भी करा लैनी चाहिए अच्छ अच्छ अपनी खुदी भी करव 21st नो लग 21st day ते जय कारे किसे बच्चे नो जाकार दे किसे भी मैंबर नो सिर्फ जड़ा डॉग या ओदे सिर्फ जीब देना ताच कार जान दा या जस्पर जान दा जान दा दा जान दा नहीं पर्ष कार दा जान ने लिकिंग देना अगर ताच कारे कोई प्राब्लम न जरूर लगवाले, क्योंकि तुसी उन्हों वैक्सिनेट भी करवा हो, आपने जिनने भी डॉग्स का अर्दे हैं उन्हों वैक्सिनेट करवा हो, जिटे कम्यूनुटि वाले डॉग्स है, यह स्ट्रीट डॉग है, वो साघा एणिमल हस्बेंट्री डिपार्टमेंट है, उन् इस देड़ कार्दे बंदे जनने डॉग रखेया पेट डॉग रखेया असी उनों एरली वैक्सिनेट कराई ए रेबिस अगेंस्ट और ओना दी फैमिली भी अपने आपनों वैक्सिनेट करवान नमबर टू कम्मिनुटी डॉग्स नू भी वैक्सिनेट होन ओना दी भी तद यह रहा बचा हो सकता है ते साड़ा टीचर है 2030 तक असी अपने इंडिया नों रेबिट फ्री करना चानने है डॉग्टर एस वार बर्ल्ड रेबिस डेदा थीम की रख्या होया एस वार थीम जिड़ा इंटरनेशनली है गर रेबिस फैक्ट नॉट फियर भी रेबिस बारे जानकरी देनी है अवेरनेस वेलानी है और डरना नहीं है रेबिस डरनन वाली बीमारी नहीं अगर रितिजित पानी है ते प्रिवेंशन करनी है और जन जन तक पचानी है कि कि अपना बचाफ कर सकते हैं जानना चामांगे के जरूरत पैंदी है पता नहीं लगदा है कि असी जाना कित्त है अलागे शागे कोई हॉस्पिटल भी नहीं है ता असी चौनिया केसाडा कारी कोई इलाज कान ले आजवे ता कोई कोई कॉई कॉंटेक्ट इस तरह दा कोई टोल फ्री नंबर जेसे नार असी कोई साधे ना सपर्क कर लाए कोई डॉक्टर जान कोई हो टीम मेंबर जेदे नाल असी जल्दी तो जल्दी उना दे कॉंटेक्ट दे विच आ जाईए तांके इलाज शुरू हो चके उस्ते बास दे सब्सक्राइब तोल फ्री नंबर है का दिक सो चार नंबर बाकी साध हर लेक डिस्टिक दे विच हेल्थ वेलनेस क्लीनिक चाल रहे है और अप्रोचेबल है लोकी उत्थे जाके अपनी ट्रीटमेंट ले सकते हैं के एक होर काल जनना चमा के डॉक्टर निशा जी होना तो के रैबिस नू अवेर करन दे लही लोकां दे विच जागरुकता असी जड़ी बुक्लेट रिलीज कीती सिहेत अते परिवार पिलाई पिवाग पंजाब बलो यह रैबिस दे रिलीज कीती गई है जड़ी की असी 195 क्लिनिक दे वीच पे जांगे उत्थे ऐ प्रोग्राम मंथली या डेली जड़ी भी अपने पद्दर दे साधे स्टाफ है उननों लोकां दे वीच अवियरनेस फिलानगे की असी जड़ी रेबिस तो फैक्ट्स दे बारे जानना है और तो डरना नहीं है रेबिस फैक्ट्स एंड नो फियर फ्रम दे रेबिस सो दोस्तो बहुत कुछ जान चुके हैं सी डॉक्ट्टर जे कोड़ों के जे कार असी किसे कुट्टे दे कट्टन दा शिकार हो गए या बेशक उसी कार दे वीच रख्या है तो जालदी तो जालदी डॉक्ट्टर दे संपर के वीच आ जाना चाहिदा है जेस तरीके दिना सानू सला दे रहे ने जे में इलाज करवाणनू खहरे ने उस तरह इलाज करवाण दी रहना चाहिदा है और जेडियां गल्त तारनावा जेडियां अफवामा फैलियां हो याने उना तो गुरेज करना चाहिदा है बचना चाहिदा है जिनना भी हो सके सर्फ सिर्फ डॉक् सानु एन्नी चंगी जान कारी पेलडी